नमस्कार, मैं tarun verma दिल्ली में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। इस वीडियो में आपसे मैं एक बहुत महत्वपूर्ण विषय पर बात करूँगा। क्या teenagers को, बच्चों को, खासकर कि जो 13 से 20 साल की उम्र के होते हैं, क्या उन्हें anxiety ki dawa देनी चाहिए? क्या वो सेफ होती है, सुरक्षित होती है? इस विषय पर मैं आपसे चर्चा करूँगा। अगर आपका बेटा या बेटी या आपका कोई रिश्तेदार या कोई फ्रेंड अगर anxiety ki medicine ले रहे हैं या उनको प्रिस्क्राइब किया गया है, तो आपके मन में ये सवाल ज़रूर आता होगा कि क्या उन्हें ये मेडिसिन दी जानी चाहिए? क्या इसके side-effects तो नहीं होंगे? क्या ये ख़तरनाक तो नहीं होगी? क्या ये असर डालेगी भी या नहीं डालेगी? तो इस तरह के जो भी सवाल हैं, इस वीडियो में मैं उनका जवाब देने की कोशिश करूंगा। सभी teenagers को, बच्चों को anxiety के सिम्टम्स कभी ना कभी आते ही हैं। वो थोड़ा या ज़्यादा anxiety महसूस करते ही हैं। जैसे एग्ज़ाम्स में अक्सर चिंता करना, नर्वस महसूस करना, या कोई प्रेजेंटेशन या किसी कंपटीशन के लिए डर जाना, या कई बार अपने फ्रेंड्स से किसी ग्रुप में मिलने जाना है, उसमें बहुत ज़्यादा anxiety हो जाना उससे पहले, ये बहुत सामान्य सी चीज़ें होती हैं, बहुत नॉर्मल होता है। पर कभी-कभी कुछ teenagers होते हैं जो इतनी ज़्यादा anxiety महसूस कर रहे होते हैं जिससे कि उनकी डेली जो फंक्शनिंग होती है, रोज़मर्रा की जो एक्टिविटीज़ हैं, गतिविधियां हैं, स्कूल या घर की जो फंक्शनिंग है, वो डिस्टर्ब हो जाती है, इम्पेयर हो जाती है। ऐसे में ये जो teenagers होते हैं और इनके जो पेरेंट्स होते हैं, खासकर जिन बच्चों को anxiety हो रही है, वो बहुत चिंता करते हैं इस बारे में कि उनकी हेल्प की जाए, उनकी हेल्प के लिए कोई ज़रिया ढूंढा जाए, कोई सहारा ढूंढा जाए। तो ऐसे में उनको अक्सर ये रिकमेंडेशन मिलता है कि इनको दवा दिलाई जाए, allopathy की दवा दी जाए। तो उनको अक्सर ये डर रहता है कि क्या ये एंटी anxiety medicine safe भी होंगी, क्या ये दी जानी चाहिए। तो पहले हम बात करते हैं कि किस तरह की anxiety ki medicine अक्सर teenagers को दी जाती हैं, इस पर हम बात करते हैं। फिर इससे आगे हम देखेंगे कि क्या वो दवाइयाँ, पर्टिकुलर दवाइयाँ क्या सेफ हो सकती हैं या नहीं, क्योंकि इस बात पर बहुत निर्भर करता है कि जो दवाएं दी जा रही हैं वो किस टाइप की मेडिसिन्स हैं। दवाओं में भी anxiety या डिप्रेशन की दवाओं में भी बहुत सारे टाइप होती हैं। कुछ दवाओं का असर कम होता है तो कुछ का ज़्यादा, कुछ दवाओं के side-effects कम होते हैं तो कुछ के ज़्यादा। तो ऐसे अलग-अलग टाइप के हिसाब से अगर हम बात करें तो ये समझना ज़्यादा बेहतर होगा कि वो दवाइयाँ दी जानी चाहिए या नहीं दी जानी चाहिए, या वो सेफ़ हैं या नहीं हैं। तो जो सबसे आम दवा होती है जो दी जाती है वो होती है एस एस आर आईज, मतलब सेलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर्स। ये एस एस आर आई उसको शॉर्ट में हम कहेंगे। ये सबसे कॉमनली प्रिस्क्राइब की जाती हैं anxiety ki medicine जो बच्चों में या teenagers में दी जाती हैं। मतलब जो छोटे बच्चे भी होते हैं, 8-10 साल की उम्र के होते हैं, जो प्री टीन्स भी हम जिन्हें कह सकते हैं, उनको भी ये दवाएं अक्सर दी जाती हैं। इनमें कौन सी मेडिसिन हो सकती हैं? जैसे फ्लुओक्सेटीन, साइटेलोप्रैम, सर्ट्रेलिन या एसाइटेलोप्रैम। ये जो एसएसआरआई दवाइयाँ होती हैं, ये ब्रेन में एक न्यूरोट्रांसमीटर केमिकल होता है सेरोटोनिन, उसे बढ़ा देती हैं। सेरोटोनिन एक ऐसा न्यूरोट्रांसमीटर है जो हमारे ब्रेन में सिग्नल ले जाने में मदद करता है। एक न्यूरॉन एक सेल से दूसरे सेल में, एक कोशिका से दूसरे कोशिका में जो मैसेज ले जाना होता है। मैसेज मतलब कि जैसे अगर हमें कोई सोच आ रही है या हम कुछ भावना आ रही है या हमें कुछ भी करना है, कुछ सोचना है या कुछ करना है, कोई एक्टिविटी भी करनी है, तो उसके लिए ब्रेन के अंदर बहुत सारा कम्युनिकेशन होता है, बहुत सारा संचार होता है मैसेजेस का, वो ले जाने में मदद करते हैं न्यूरोट्रांसमीटर्स। तो सेरोटोनिन जो है वो एंग्जाइटी और मूड के लेवल पर असर डालता है, वो अच्छा करने का काम करता है उन्हें। तो ऐसे सारा ही दवाइयाँ क्या करेंगी, सेरोटोनिन का लेवल बढ़ा कैसे देती हैं? बेसिकली ये जो सेरोटोनिन होता है केमिकल, ये दो न्यूरॉन्स के बीच में होता है। जब उसका काम खत्म हो जाता है तो वो सेल के अंदर एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, तो ये उसके एब्जॉर्प्शन को रोक देती हैं, ये उनको वहीं रहने देती हैं, उनको वहीं पड़े रहने देती हैं, ताकि वो मैसेज को ट्रांसमिट करने में एक सेल से दूसरे सेल मददगार साबित हो। ये बेसिकली इनका काम होता है। इसी तरीके से दूसरी कैटेगरी की दवाएं होती हैं जिन्हें कहते हैं S N R Is, serotonin norepinephrine reuptake inhibitors. ये भी एडोलेसेंट्स को एंग्जाइटी में अक्सर दी जाती हैं। इनमें कौन सी दवाएं होती हैं? डुलोक्सेटीन, वेनलेफेक्साइन। एसएसआरआई की ही तरह एसएनआरआई भी हमारे दिमाग के न्यूरोट्रांसमीटर्स पर प्रभाव डालती हैं। ये क्या करती हैं? दो न्यूरोट्रांसमीटर्स का रीअब्जॉर्प्शन या रीअपटेक रोक देती हैं। कौन से? सेरोटोनिन और नॉर एपिनेफ्राइन। चलिए, ये तो हो गए कि ये दवाएं कैसे काम करती हैं, थोड़ा सा दिमाग में किस न्यूरोट्रांसमीटर केमिकल का ये लेवल बढ़ाती हैं, कम करती हैं, ये हो गई बात। इसी के साथ मैं ये भी कहना चाहूँगा कि जो psychiatric दवाइयाँ होती हैं, दिमाग पर मूड या एंग्जाइटी या डिप्रेशन के लिए जो दवाइयाँ होती हैं, वो इन्हीं केमिकल्स को बढ़ाने या कम करने का काम करती हैं। तो या तो वो उनका एब्जॉर्प्शन रोक देंगी और केमिकल जो है वो बढ़ जाएगा, या वो केमिकल ही दे देंगी, दिमाग के अंदर जाके उस केमिकल को बनाने में मदद करेंगी। अगर ज़्यादा है केमिकल तो दवाएं इस तरह का काम करेंगी कि वो केमिकल कम हो जाए। तो इस तरीके से बढ़ाने या कम करने का, बैलेंस करने का काम करती हैं ये दवाएं। इसी के साथ हम देख सकते हैं कि इन एसएसआरआई और एसएनआरआई दवाओं का प्रभाव कैसा पड़ेगा एंग्जाइटी और मूड को बेटर करने में। इसी के साथ एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, सवाल आता है कि इनके side-effects क्या हैं, क्योंकि हम यहाँ उसी के लिए चिंतित हैं। क्या ये सेफ हैं? क्या ये दिमाग में जाके सिर्फ केमिकल का लेवल बढ़ा देंगी? क्या इतने से काम हो जाएगा? क्या इसके अलावा कोई side-effects नहीं आएंगे? ऐसा नहीं है, आते हैं side-effects. ज़्यादातर जो teenagers होते हैं, यहाँ बात teenagers की हो रही है, उनको एसएसआरआई या एसएनआरआई से कुछ खासे साइड इफेक्ट्स आते ही नहीं है, ना के बराबर साइड इफेक्ट्स आते हैं। और जिनको होते हैं थोड़े बहुत, वो बहुत माइल्ड लेवल के होते हैं या जल्दी चले जाते हैं, आते हैं और जल्दी चले जाते हैं। इलाज शुरू करने के कुछ ही दिनों से कुछ ही हफ्तों के अंदर अंदर ये चले भी जाते हैं, गायब हो जाते हैं। जैसे आए थे थोड़े-थोड़े माइल्ड लेवल पर, ऐसे ही थोड़े-थोड़े करके ये धीरे-धीरे निकल जाते हैं। सबसे कॉमन साइड इफेक्ट्स कौन से होते हैं? डिजीनेस, चक्कर सा आता है, थोड़ा सा सर थोड़ा भारी होगा, चक्कर सा आएगा। ड्राई माउथ, मुंह सूखेगा। एक्सेसिव स्वेटिंग, पसीना ज्यादा आएगा। हेडेक, सर दर्द हो सकता है, या नोजिया, जिसमें पेट थोड़ा अपसेट रहेगा और थोड़ा उल्टी सी आएगी, ऐसा लगेगा खाना हजम नहीं हो रहा, ऐसा लगेगा। कुछ और ऐसे साइड इफेक्ट्स हैं जो कि पॉसिबल हो सकते हैं, किसी-किसी में देखने में आते हैं, जो कॉमन नहीं है बट कभी-कभी देखने में आ सकते हैं किसी वजह से। जैसे कॉन्स्टिपेशन हो जाना, कब्जी हो गई, इंसोम्निया, नींद में थोड़ी कमी आ जाती है, ऐसा हो सकता है, भूख कम लगना, ये भी हो सकता है, और थकान हो सकती है। साथ ही teenagers जो बड़े होते हैं या जो 18 से ऊपर के हो गए, 19-20 के हो गए, या जो बच्चे या जो teenagers थोड़े सेक्सुअली एक्टिव हैं, उनमें भी थोड़ा बहुत सेक्सुअल डिजायर की कमी अक्सर देखने में आती है, पर ये बहुत कम लोगों में आता है देखने में। हालांकि ऐसे बहुत छोटे माइल्ड साइड इफेक्ट्स आते हैं, पर अगर कभी भी इस तरीके के दवा लेने की वजह से साइड इफेक्ट्स आए तो ज़रूरी यही होता है कि डॉक्टर को, साइकाइट्रिस्ट को उसके बारे में बताया जाए, क्योंकि जो साइकाइट्रिस्ट है वो जो मेडिसिन दे रहे हैं, अगर कोई साइड इफेक्ट बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है तो या तो वो दवा बदल सकते हैं या उसकी डोज में बदलाव ला सकते हैं। तो इस तरह से ये जो साइड इफेक्ट्स हैं ये इतने माइल्ड और इतने हल्के लेवल के होते हैं, क्योंकि उनकी डोजेज भी teenagers के दिमाग के हिसाब से दी जाती है, उनकी और दूसरी मेंटल और फिजिकल कंडीशन को देख कर दी जाती है, इसलिए इनके जो साइड इफेक्ट्स हैं वो इतने हल्के होते हैं कि वो आराम से मैनेज किए जा सकते हैं। अब यहाँ एक महत्वपूर्ण विचार आता है कि जो डॉक्टर हैं, जो रिसर्चर हैं, जो ड्रग फार्मास्यूटिकल कंपनियां हैं, या जो एफडीए है, food and drug administration, US की ऑर्गेनाइजेशन जो दवाओं को रेगुलेट कर रही है, वो इन साइड इफेक्ट्स के बारे में क्या कहती हैं? वो क्या इस चीज़ को नज़रअंदाज कर रही हैं? क्या वो इस चीज़ की परवाह नहीं करते कि बच्चे हैं, teenagers हैं, उनके दिमाग पर ये जो दवाएं जा रही हैं, ये साइड इफेक्ट ला रही हैं, उनको और भी प्रभाव कर रही होंगी? तो इस बारे में उन्होंने कुछ कदम उठाए हैं। एफडीए ने कुछ वार्निंग्स एसएसआरआई और एसएनआरआई दवाओं के बारे में दी हैं। आइए हम जानते हैं कि वो क्या रही हैं। एफडीए ने 2004 में एंटी डिप्रेसेंट दवाओं के लिए, जो कि ज़्यादातर एसएसआरआई और एसएनआरआई ही हैं, उनके लिए वार्निंग दी, जो कि अक्सर एडोलेसेंट्स में anxiety या डिप्रेशन के लिए भी उसको ट्रीट करने में हेल्प करती हैं। उसके लिए जो वार्निंग दी उसमें ये बताया कि इससे सुसाइडल थॉट्स और सुसाइडल बिहेवियर बहुत थोड़े से बच्चों और एडोलेसेंट्स में, teenagers में बढ़ जाता है। उन्होंने जो भी स्टडीज़ की इस चीज़ को समझने के लिए जो सुसाइडल थॉट्स हैं या बिहेवियर हैं, उसको समझने के लिए, उसको जानने के लिए जो स्टडीज़ की कि इसका कितना प्रभाव पड़ रहा है, क्या प्रभाव आ रहा है, तो उसमें ऐसा कोई रिपोर्ट नहीं किया गया केस जिसमें सुसाइड हुआ हो। उनकी स्टडीज़ में ऐसा कभी कोई देखने में नहीं आया, जितने भी बच्चों या बड़ों पर उन्होंने, एडोलेसेंट्स पर उन्होंने जो रिसर्च की होगी, उसमें ये सब देखने में नहीं आया। पर हुआ क्या, जो उन्होंने क्लिनिकल ट्रायल किए थे उसमें ये देखा कि सुसाइडल थिंकिंग या सुसाइडल बिहेवियर का जो रेट था, परसेंटेज था, वो थोड़ा बढ़ा हुआ था। सामान्य तौर पे अगर बच्चों से, एडोलेसेंट से अगर कंपेयर किया जाए तो उन्होंने देखा कि जो बच्चे teenagers, teenagers की यहाँ बात हो रही है, उनको एंटी डिप्रेसेंट दवाएं ये एस एस आर आई और एस एन आर आई दी जा रही थी, उनमें चार प्रतिशत बच्चों में सुसाइडल थॉट्स देखने को मिली या सुसाइडल बिहेवियर, जबकि आमतौर पे जब दवाएं नहीं दी जा रही थी तो उनमें यह प्रतिशत दो परसेंट था। मतलब दो प्रतिशत एडोलेसेंट्स में सुसाइडल थॉट या बिहेवियर तब भी था जब उनको दवाएं नहीं दी जा रही थी, और जिन ग्रुप्स को दवाएं दी गई उनमें यह रेट चार प्रतिशत का था, दो प्रतिशत बढ़ गया और ये सिग्निफिकेंट था, मतलब ये चिंता लाने वाला है। तो इस कंसर्न को, इस इशू को एड्रेस करने के लिए उन्होंने एक ब्लैक बॉक्स वार्निंग इशू कर दी। सभी प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन जो होती हैं एस एस आर आई या एस एन आर आई, उन पर एक ब्लैक बॉक्स वार्निंग उन्होंने दे दी कि ये जो दवाएं हैं ये सुसाइडल थॉट या बिहेवियर ला सकती हैं, इसलिए इनके लिए पहले से सतर्क रहना ज़रूरी है और अगर ऐसा कुछ भी देखने में आए तो डॉक्टर से बोल के दवा बदल दी जाए या दवा बंद करा दी जाए, खुद नहीं करनी दवा बंद। और इस बारे में ये भी ध्यान रखा गया या ध्यान रखा जाता है कि पेरेंट्स और जो teenagers हैं, उनके बच्चे जिनको दवाएं मिल रही हैं, उनको ठीक से एजुकेट किया जाता है या किया जाना ज़रूरी है। जो भी ये दवाएं ले रहे हैं उनको ये बताना ज़रूरी है कि इसके रिस्क क्या हो सकते हैं, और जो भी बच्चे ये मेडिसिन्स ले रहे हैं उनको अपने सिम्टम्स को, अपनी थिंकिंग और फीलिंग्स को बहुत क्लोजली मॉनिटर करने की ज़रूरत है, ध्यान देने की ज़रूरत है, जिसमें डॉक्टर भी ये चीज़ का ध्यान रखें और पेरेंट्स भी इस चीज़ का ध्यान रखें, साथ ही साथ वो जो बच्चे ले रहे हैं वो भी इस चीज़ का ध्यान रखें, क्योंकि teenagers इतने मैच्योर होते हैं, समझते हैं वो कि उनको कौन से सिम्टम्स आ रहे हैं, कौन सी उनकी थिंकिंग कैसी चल रही है, तो वो खुद भी बता सकते हैं इस बारे में। पर अक्सर ये चीज़ देखी गई है कि बहुत से पेरेंट्स ये जानते हुए भी कि बच्चे को बहुत ज़्यादा anxiety है, उसको दवा दिलाई जानी चाहिए, उसके बहुत से फ़ायदे होंगे, पर इस वार्निंग की वजह से, इस ब्लैक बॉक्स वार्निंग की वजह से कई बार वो दवा लेना ही नहीं चाहते या दवा लेकर भी उसे बच्चे को खिलाते नहीं हैं। और ऐसा देखने में आता है कि ब्लैक बॉक्स वार्निंग जो दी गई है इसका कोई बहुत बड़ा फ़ायदा हो भी नहीं रहा, क्योंकि लोग तो लेते ही नहीं मेडिसिन। डॉक्टर्स भी ये चीज़ कहते हैं कि भाई इसके फ़ायदे बहुत हैं, अगर छोटा-मोटा कोई रिस्क है वो तो हम वैसे ही मैनेज कर लेंगे। पर इसी वार्निंग की वजह से ज़्यादातर माँ-बाप डर के कारण बच्चों को मेडिसिन दिलाते ही नहीं है, तो जो फ़ायदे हैं वो हो नहीं पाते, वो मिल नहीं पाते। और जैसा कि कहा है कि चार प्रतिशत एडोलेसेंट्स में ही ये सुसाइडल थॉट आती है, सुसाइड करने की टेंडेंसी नहीं है, थॉट आ रही है, वो मैनेजेबल है। तो इतने सारे जो दूसरे बच्चे हैं उनमें जिनमें ये थॉट नहीं आएगी, जिनको मैनेज किया जा सकता है आसानी से, वो भी इलाज नहीं ले पाते इस वजह से। और वक्त के साथ ये एंग्जाइटी की प्रॉब्लम बहुत बढ़ चुकी होती हैं। तो क्या ऐसा है कि कोई और मेडिसिन हो जिससे कि teenagers को ठीक किया जा सके एसएसआरआई और एसएनआरआई के अलावा? ये भी हो सकता है। एसएसआरआई और एसएनआरआई तो सबसे कॉमनली यूज़ की जाती हैं, पर कुछ और प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन भी हैं जो यूज़ की जाती हैं, जैसे बेंजोडायजेपाइन्स। ये भी एक कैटेगरी होती है दवाओं की, वो भी दी जा सकती है जिनको बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी है। पर ये शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट होता है, थोड़े टाइम के लिए किया जाता है, जब बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी आ रही हो तभी दी जाती हैं ये। ये कम प्रिस्क्राइब की जाती हैं क्योंकि इनसे कुछ खतरे हैं। सबसे बड़ा खतरा है कि बच्चे इन पर डिपेंडेंट हो जाते हैं। ये दवाएं अक्सर डिपेंडेंट बना देती हैं अपने ऊपर। और साथ ही साथ कुछ बच्चों का स्वभाव होता है थोड़ा एडिक्शन, अल्कोहल या इस तरफ रुझान होता है, स्मोकिंग की तरफ जो रुझान होता है, तो वो इसका अब्यूज़ भी कर सकते हैं, मतलब इसको नशे के लिए भी इस्तेमाल कर लेते हैं या कर सकते हैं। तो ये भी एक खतरा है। तो लत पड़ने वाला खतरा इसके साथ ज़्यादा रहता है। और साथ ही अगर एकदम छोड़ दिया जाए इन दवाओं को लेना, तो उसके जो विड्रॉल सिम्टम्स आते हैं वो थोड़े खतरनाक हो सकते हैं, वो बड़ा परेशान कर देने वाले होते हैं और वो एंग्जाइटी के जो सिम्टम्स थे उससे भी ज़्यादा परेशान कर सकते हैं कई बार। यहाँ तक कि ये भी देखा गया कि उससे सीजर्स भी आ जाते हैं, दौरे भी पड़ जाते हैं, दिमाग पर वो बहुत खराब असर डालते हैं अगर उनको अचानक से छोड़ दिया जाए तो। दवा लेते समय नहीं, दवा छोड़ने के बाद। इसलिए लिया भी थोड़ी डोज में जाता है और जब छोड़ा जाता है तो भी धीरे-धीरे डोज को कम करके छोड़ा जाता है, एकदम से नहीं छोड़ना होता। और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कुछ फिजिशियंस, डॉक्टर्स, साइकाइट्रिस्ट कुछ और मेडिकेशंस होती हैं जैसे एंटी हिस्टामाइंस या एटिपिकल एंटीसाइकोटिक्स भी प्रिस्क्राइब कर देते हैं। ये डिपेंड करता है बच्चे की कंडीशन के हिसाब से। कई बार कुछ और सिम्टम्स भी आते हैं, मूड के अलावा कुछ थिंकिंग रिलेटेड प्रॉब्लम्स भी बच्चे फेस करते हैं। नेगेटिव थिंकिंग जब ज़्यादा होती है तो ये दवाएं भी दी जा सकती हैं। teenagers को एंग्जाइटी के लिए हेल्प के लिए कब अप्रोच करना चाहिए, डॉक्टर्स को या साइकोलॉजिस्ट को कब अप्रोच करना चाहिए? एंग्जाइटी बहुत अलग-अलग तरह की होती है। Social anxiety, separation anxiety, panic disorder, generalised anxiety और पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर। बहुत सारे फोबियाज भी होते हैं जो teenagers को अक्सर अपनी लाइफ में परेशान करते हैं, जो या तो बचपन से हो सकते हैं या टीनेज में ही डेवलप होते हैं। एंग्जाइटी तब प्रॉब्लमेटिक बनती है जब ये बच्चे की, टीनेजर की सोशल लाइफ, एजुकेशनल लाइफ या ऑक्यूपेशनल लाइफ उसको अफेक्ट करने लगे, उसको डिस्टर्ब करने लगे। तो कुछ ऐसी सिचुएशंस होती हैं जहां एंग्जाइटी के लिए अप्रोच करना चाहिए और ये दवाएं ज़रूरी हो सकती हैं। ऐसी कंडीशंस बन जाती हैं जिसकी वजह से दवाओं के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं रह जाता है, दवाएं लेना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो ये समझना ज़रूरी है कि अगर ली जाए तो आखिर ली ही क्यों जाए, किस तरह से ली जाए, क्यों ली जाए।
एक टीनेजर को अक्सर लग सकता है कि लोग जो है उसकी तरफ देख रहे हैं, उसको घूर रहे हैं, उसके बारे में बातें कर रहे हैं। वो कैफेटेरिया में या कहीं ग्रुप में इन्वॉल्व होने से, खाना खाने से मना कर देते हैं। क्लास में दूसरे बच्चों से बात नहीं करते हैं, डर लगता है कि दूसरे जो है वो मेरा मजाक करेंगे, तो ये एंग्जाइटी का रूप ले लेता है। दूसरा, कई बार कुछ teenagers अक्सर किसी ना किसी टाइप का कोई एक्सीडेंट फेस करते हैं, जैसे कार का एक्सीडेंट हो गया या कोई और किसी तरह की इंजरी हो गई। तो अक्सर क्या होता है, एकदम से तो नहीं बट कुछ हफ्ते या महीनों बाद अक्सर उनको नाइटमेयर आने लगते हैं, भयानक सपने आने लगते हैं रात में, जो उनकी अक्सर नींद तोड़ देते हैं, नींद खुल जाती है और वो बहुत डर जाते हैं। साथ ही साथ उनको कई बार फ्लैशबैक्स आते हैं, ये मतलब सोते समय नहीं, जागते वक्त उनको अक्सर वो भयानक एक्सीडेंट के इमेजेस, उसकी तस्वीरें दिमाग में एकदम से फ्लैश करती हैं, एकदम से अचानक से आती हैं और उनको डरा देती हैं, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले आती है बॉडी के अंदर। इस वजह से वो अक्सर क्या करते हैं, जो भी एक्सीडेंट हुआ, जैसे मान लीजिए गाड़ी से हुआ एक्सीडेंट, वो गाड़ी में बिल्कुल ट्रैवल करना ही बंद कर देते हैं। वो कितनी ही सेफ ड्राइविंग कोई क्यों ना करे, खुद नहीं करनी कोई और कर रहा है, या कोई पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी लेना हो वो उसमें भी जाने से अवॉइड करते हैं। तो ऐसे में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस या एंग्जाइटी होता है जिसके लिए दवा लेनी पड़ सकती है। या जब एक टीनेजर होता है तो उसको पैनिक अटैक पड़ रहे हो, एंग्जाइटी अटैक्स पड़ रहे हो, तब उसके लिए बहुत ज़रूरी हो सकता है, जिसके लिए दवा लेनी पड़ सकती है। वो हमेशा ये डरे रहते हैं कि एग्ज़ाम में क्या होगा, स्कूल में क्या होगा, मैं परफॉर्म कर पाऊँगी कि नहीं, कर पाऊँगा कि नहीं, मेरे से पढ़ाई नहीं हो रही, मेरे से काम नहीं किया जा रहा, मेरी एंग्जाइटी बढ़ जाती है, मेरे से कंट्रोल नहीं हो रहा। और इस वजह से कई बार वो ट्यूशन्स, कोचिंग या स्कूल जाने से भी मना कर देते हैं। तो अक्सर ऐसी सिचुएशंस कुछ बच्चों में बन जाती हैं जिनमें बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी डेवलप हो जाती है, डर बहुत ज़्यादा बन जाता है उनके अंदर। ऐसे में उनको इलाज देना, हेल्प देना या दवाएं देना बहुत ज़रूरी हो जाता है। चाइल्ड माइंड इंस्टीट्यूट एक संस्था है जिसके अनुसार 80% ऐसे यंग लड़के लड़कियां हैं, teenagers हैं, जिनको anxiety है और काफ़ी ज़्यादा है, उनको कभी ट्रीटमेंट ही नहीं मिलता। और ध्यान दें, ये वेस्टर्न कंट्रीज़ का डेटा है, इंडिया में तो और भी ज़्यादा होगा, शायद पचानवे या अट्ठानवे प्रतिशत हो सकता है ये रेट। और ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है, क्योंकि anxiety एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसको ट्रीट किया जा सकता है, जिसका इलाज दिया जा सकता है, इलाज संभव भी है, बहुत अच्छे से ट्रीट भी हो जाती है ये anxiety. बावजूद इसके इतने सारे बच्चे इलाज ले ही नहीं पा रहे हैं, ना दवाएं, और इसमें काउंसलिंग भी कहीं ना कहीं शामिल है। हालांकि ऐसे बहुत से लोग हैं जो दवाओं की बजाय काउंसलिंग या थेरेपी ही प्रेफर करते हैं और कई केसेस में किया भी जाना चाहिए। जैसे कि बताया कि बहुत से पेरेंट्स इस डर से कि सुसाइडल थॉट आ सकती है, दवाएं नहीं दिलवाते, तो बहुत से ऐसे लोग हैं, ऐसे बच्चे हैं, ऐसे पेरेंट्स हैं जो काउंसलिंग या थेरेपी ही दिलवाते हैं, तो अच्छी बात है। बट बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं जिनमें दवाएं मिलना बहुत ज़रूरी है, वो भी नहीं दी जाती, तो बेवजह बहुत सारा प्रेशर और बहुत सारा टेंशन और बहुत ज़्यादा स्ट्रेस जो है वो बच्चे को फेस करना पड़ता है।
दवाएं कब यूज़ की जाएं एंग्जाइटी के लिए, इस पर हम बात करते हैं। कब बहुत ज़रूरी है बच्चों को दवा दी जाए। अभी जो बात की वो इस बात पर की कि कब बच्चों को हेल्प के लिए जाना ज़रूरी है। तो तीन एरियाज बताए, जब उनको डर लग रहा है, शक हो रहा है दूसरे मेरा मजाक उड़ाएंगे, या जब उनका कोई एक्सीडेंट हुआ है जिससे वो बहुत डर गए हैं, या जब बहुत ज़्यादा पैनिक अटैक हो रहे हैं। अब हम बात करेंगे कि दवा दी कब जानी चाहिए उनको, कौन से ऐसे केसेस हैं जिसमें दवा के बिना काम ही नहीं बनेगा। माइल्ड से मॉडरेट लेवल तक अगर प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि एंग्जाइटी के कई सारे लेवल्स हो सकते हैं हर एक के बच्चे के अपने अपने अकॉर्डिंग, अगर इस लेवल तक की प्रॉब्लम आ रही है माइल्ड या मॉडरेट लेवल की, ये आपका डॉक्टर आपको बता सकता है कितने लेवल है, तो उस केस में दवा नहीं लेनी चाहिए। उस केस में दवा को टाला जा सकता है या दवा को छोड़ा जा सकता है। बिना दवा के भी काउंसलिंग या थेरेपी से ट्रीटमेंट पॉसिबल है, हो भी जाता है, उसमें बिना किए भी काम बन जाता है, कर सकते हैं, अपने आप नहीं हो जाएगी ठीक वो। ऐसा नहीं है कि वो देनी नहीं है, इलाज नहीं देना, ठीक हो जाएगी, यहाँ ये बात नहीं हो रही। यहाँ बात हो रही है मेडिसिन दें या ना दें। तो मेडिसिन के अलावा फिर हम कुछ और ट्रीटमेंट देंगे जो कि साइकोथेरेपी होता है। तो American Academy of Child and Adolescent Psychiatry, उनके अनुसार माइल्ड से मॉडरेट लेवल की अगर इंपेयरमेंट आ रही है, फंक्शनिंग में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, तो मत दो दवाइयाँ। पर इसके लिए आपका साइकोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट ही बता पाएगा कि कौन माइल्ड पे है, कौन मॉडरेट पे है और कौन सीवियर लेवल पर है। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि teenagers को और उनके पेरेंट्स को इस बारे में एजुकेट किया जाए कि किस टाइम उनको किस टाइप का इलाज दिया जाना चाहिए और क्या बेस्ट तरीका हो उनको अपने सिम्टम्स को मैनेज करने का। कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी ये भी ज़रूरी होता है इस केस में देने में। हालांकि ज़्यादातर बच्चों को ये बिहेवियरल या कोई ना कोई कॉग्निटिव टेक्निक थिंकिंग चेंजेस लाने से काफ़ी फ़र्क आ जाता है, बहुत हद तक वो मैनेज कर लेते हैं। बट अगर माइल्ड और मॉडरेट केसेस में भी या मॉडरेट टू सीवियर केसेस में अगर कोई भी स्ट्रेटजी लगा के, बिहेवियरल स्ट्रेटजी लगा के अगर फिर भी फ़र्क नहीं आ रहा है, तो उस केस में उनको दवा देनी ही चाहिए, उनको दवा देना ज़रूरी होता है। कोई भी दवा दी जाएगी उसके थोड़े रिस्क तो आएंगे, क्योंकि वो सभी टाइप की दवाओं में आते हैं। कोई भी दवा दी जाएगी, साइकेट्रिक नहीं भी होंगी, थोड़े बहुत रिस्क, थोड़े बहुत side-effects तो आते ही हैं। पर ये दवाएं अक्सर तभी दी जाती हैं जो अच्छे साइकाइट्रिस्ट हैं, अच्छे डॉक्टर्स हैं, मतलब जो पूरा पेशेंट की कंडीशन को समझते हैं, समझने के बाद ही दवा देते हैं। जो ऐसे साइकाइट्रिस्ट होंगे वो तभी दवा देंगे जब वो देखेंगे कि एंग्जाइटी के बने रह जाने से जितने बड़े रिस्क हैं, अगर हम दवा दे दें तो उससे ऐसे कोई बड़े रिस्क आएंगे नहीं। एंग्जाइटी की बीमारियां, एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स जो कि अक्सर टीनेज में डेवलप हो जाती हैं, वो अपने में ही बहुत सारे खतरे लेकर आती हैं। तो उन खतरों की बजाय अगर दवाओं के थोड़े बहुत छोटे-मोटे side-effects भी अगर मैनेजेबल अगर हों और वो अगर दिए जाएं फिर भी दवाएं, तो वो ज़्यादा बेहतर है कि हम वही दें। तो अगर हमारे बेनिफिट अगर बेटर हैं रिस्क के मुकाबले, तो उस केस में डॉक्टर अक्सर यह निर्णय लेता है कि दवा ही देना सबसे सही तरीका है।
कुल मिला के हम एक एंग्शियस, बेचैनी का अनुभव करने वाले टीनेजर की कैसे मदद कर सकते हैं? अगर आपका कोई टीनेजर बच्चा है जो anxiety से स्ट्रगल कर रहा है, पहले तो अपने डॉक्टर से बात करें, भले ही फिजिशियन हो या साइकाइट्रिस्ट हो या साइकोलॉजिस्ट। अपनी चिंताएँ बताएँ, अपने कंसर्न्स बताएँ, प्रॉब्लम इश्यूज बताएँ और फिर ट्रीटमेंट के बारे में उनसे बात करें। कुछ तो जनरल फिजिशियंस और पीडियाट्रिशियंस वो ही एंटी एंग्जाइटी मेडिकेशन दे देते हैं, वो आमतौर पे देते ही हैं, उनकी मेडिसिन से ही काम बन जाएगा क्योंकि उनके साथ बच्चे का रैपो भी होगा। रैपो मतलब रिलेशनशिप अच्छी होगी, वो बच्चे को पहले भी ट्रीट कर चुके होंगे, तो बच्चा कहीं ना कहीं कंफर्टेबल होता है उनसे ट्रीटमेंट लेने में, तो उनकी दवाओं का कहीं ना कहीं एक साइकोलॉजिकल असर भी ज़्यादा पड़ता है। नए डॉक्टर से मिलना, नए तरीके के साइकेट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट से मिलना, उसके साथ एक रिलेशनशिप बनाना कई बार थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है बच्चे के लिए। कई बार वो anxiety या डिप्रेशन की फीलिंग्स की वजह से ही ये रिलेशनशिप नहीं बना पाते। तो एक ट्रस्टवर्दी डॉक्टर जो कि हमेशा से ट्रीटमेंट देता आया है, उसकी दी हुई दवाएँ कई बार ज़्यादा असर कर जाएँगी, भले ही वो सेम दवाइयाँ ही क्यों ना दी जाएँ, क्योंकि बच्चे का उस पर भरोसा है और बच्चा थोड़ा कंफर्टेबल फील करता है। तो ऐसे केस में उनकी दी हुई दवाएँ बहुत हेल्पफुल हो सकती हैं। पर कई बार ज़रूरत पड़ने पर साइकेट्रिस्ट को भी रेफर किया जाना ज़रूरी होता है, तो केवल वही दवाएँ ना दें। कई बार साइकेट्रिस्ट जितना अच्छे से प्रॉब्लम्स को जानते हैं, समझते हैं, जितना उनको लगता है कि कौन सी अप्रोप्रिएट कंडीशन में दवा दी जानी चाहिए वो ही देना जानते हैं, तो उनको ही रेफर किया जाना फिर ज़रूरी है उस मामले में। क्योंकि साइकाइट्रिस्ट स्पेशलिस्ट होते हैं जो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स को डील करते हैं और दवाएँ भी ज़्यादा बेहतर तरीके से जानते हैं कि किस तरह से असर करेंगी। अगर कभी प्रॉब्लम हो, साइकेट्रिस्ट का ट्रीटमेंट काम ना कर रहा हो, तो सेकंड ओपिनियन के लिए किसी दूसरे डॉक्टर को कंसल्ट करें या क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट से साइकोथेरेपी लेकर ही काम बन सकता है। दो या तीन डॉक्टर से जब आप मिल लेते हो, कंसल्ट कर लेते हो, तो उसमें थोड़ा कॉन्फिडेंस लेवल भी आ जाता है, बढ़ जाता है कि चलो जो दवाएँ दी जा रही हैं वो सही दी जा रही हैं, सही ट्रीटमेंट है, सही तरह से काम कर रहा है, यही दिया जाना चाहिए, ऐसे ही ट्रीटमेंट को अप्रोच किया जाना चाहिए। थोड़ा एश्योरेंस मिल जाती है, थोड़ा निश्चिंत हो जाते हैं। इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि जो भी बच्चा मेडिसिन्स ले रहा है उसके बारे में खुद को एजुकेट ज़रूर करें, सही जानकारी और ज़रूरी जानकारी लें, डर के कारण जानकारी ना लें, सिर्फ उन चीज़ों पर नोटिस ना करें जो आपके डर को बढ़ाने का काम करती हैं, या ऐसे विचार या ऐसे बिलीफ जो आपके हैं जिनको आप सिर्फ कंफर्म कर रहे हैं। मतलब पहले से ही मन में था कि दवाई नहीं देनी चाहिए, ऐसे ऐसे side-effects के बारे में पढ़ लिया जिसके बारे में लगता है कि नहीं भाई अब तो बिल्कुल नहीं देनी, हमें तो पहले से ही पता था नहीं देनी। इस तरीके के एटीट्यूड से मत अप्रोच करें। डॉक्टर से सवाल पूछें, किसी और प्रोफेशनल से सवाल पूछें, इंफॉर्मेशन लें इंटरनेट से और जगहों से लें, तब जाके निर्णय लें और आश्वस्त होएं। मॉनिटर ज़रूर करें बच्चे की प्रोग्रेस को।
बच्चे की प्रोग्रेस को भी, उसकी दवा लेने को भी, दवा के असर क्या आ रहे हैं ये भी, और साथ-साथ इस बात को भी कि वो दवा रेगुलरली ले भी रहा है या नहीं, क्योंकि कई बच्चे प्रॉब्लम की वजह से शायद ना ले रहे हो दवा, या वो उनकी भी कोई जिद हो या उनका भी कोई बिलीफ हो। तो अगर आप दिला रहे हैं और अगर दवा ही वो ठीक से नहीं ले रहा होगा या ले रही होगी तो असर तो आएगा नहीं ठीक से, side-effects भी ऊपर नीचे देखने में आ सकते हैं, तो आपका डर और बढ़ेगा उससे। इसलिए ये चीज़ का ध्यान देना ज़रूरी है कि ना तो वो स्किप करें दवा को, भूल जाएं, छोड़ दें, दो चार दिन पता चले ली नहीं, या कई बार बच्चे ज़्यादा भी ले सकते हैं, रिस्क ले सकते हैं। कभी ज़्यादा anxiety हुई, उनको लगा कि दो ले लेता हूँ एक की बजाय, तो दो मेडिसिन ले ली, उससे भी नेगेटिव असर आ सकते हैं। दोनों केसेस में ये नुकसानदेह हो सकती हैं दवाएं। अगर छोड़ दी तब भी नुकसान कर सकती हैं, ज़्यादा ले ली तो भी नुकसान कर सकती हैं। तो इस बात का ध्यान रखें कि वो रेगुलरली ले रहे हैं मेडिसिन। बच्चे की जब भी अपॉइंटमेंट हो डॉक्टर के साथ ज़रूर जाएं, जो भी प्रोग्रेस है उसके बारे में भी बात करें, जो कंसर्न्स हैं वो भी बात करें। तो इन बातों का आप ध्यान रखें। उम्मीद है आपको इस वीडियो में जो भी जानकारी दी गई है वो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी, आपको इससे मदद मिलेगी। आपको शायद इस वीडियो में जो मैंने जानकारी दी है वो आपको कुछ सही निर्णय लेने में मदद करेगी। इस बारे में मैं और भी वीडियोस बनाता रहूँगा, आपको और जानकारी दूंगा, महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि और वीडियोस की आपको जानकारी मिलती रहे। लाइक भी ज़रूर करें वीडियो को अगर आपको ये जानकारी और इसमें दी गई सारी इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो, महत्वपूर्ण लगी हो। धन्यवाद।